दुनिया भर में शेर की बहुत सी किस्में हैं, अगरचा हमारे देखने में कम आती हैं। चनांचा मशहूर फ़लसफ़ी अरस्तू की तरफ मंसूब करते हुए मनकूल है, वो कहते हैं, मैंने एक अजीब किस्म का शेर देखा जिसका रंग सरख और शक्ल इंसान से मिलती जुलती थी। और बाज़ मुअर्रिख़ीन कहते हैं एक शेर ऐसा भी होता है जिसकी शक्ल गाय से मिलती जुलती होती है और कुछ हज़रात के ख़याल में छोटे छोटे सींग भी होते हैं। इस क़स्म के शेरों के माहिरीन के मुताबिक शेरनी बच्चा पैदा करने के बाद कुछ दिन के लिए उसकी खूब हिफाजत करती है, हत्ता कि बच्ची आंखें खोलता है और छः माह तक वो अपनी माँ की हिफाजत में रहता है, फिर अपना शिकार करने के काबिल हो जाता है, फिर वो अपनी ज़िम्मेदारी महसूस करता है। जानवरों की दुनिया के माहिरीन कहते हैं कि शेर बहादुर नडर हमला आवर होने बावजूद बहुत साबिर होता है, चनांचा भूख बर्दाश्त करता है। ख़ासकर पानी की ज़रूरत तो काफ़ी दिनों तक महसूस नहीं करता। और उसकी बहादराना खूबी ये है कि अक्सर व बेशतर ये किसी और का किया हुआ शिकार नहीं खाता। और मज़ीद मज़े की बात यह है कि खाते खाते जब पेट भर जाए तो बकिया शिकार को वहीं छोड़कर चला जाता है और फिर दोबारा इस शिकार पर नहीं आता। लेकिन उसके साथ साथ ये बात भी है कि जब उसको शिद्दत की भूख लग जाए तो बहुत ज़्यादा बदमिजाज हो जाता है और दूसरी तरफ अगर पेट भर जाए तो सुस्ती का मरीज़ बन के पड़ा रहता है और किसी चीज़ की परवाह नहीं करता। शेर हमेशा अपना शिकार करना ही पसंद करता है, लेकिन कुत्ते का झोटा बिल्कुल पसंद नहीं करता, क्योंकि ये अपनी बहादुरी के खिलाफ समझता है। शेर की एक हैरत अंगेज़ बात यह है कि वो शिकार को खाते वक्त सिर्फ अगले नुकीले दांत इस्तेमाल करता है और चबाए बगैर नोच नोच कर खाता है, फिर उसका ताकतवर मादा खुराक को हज़म करता है। एक और हैरतनाक बात शेर में पाई जाती है, उसके मुना में लुआब वाला पानी बहुत कम आता है, इसीलिए शेर का मुना बहुत बदबूदार रहता है। शेर की हिम्मत व बहादुरी ज़रबुल मसल है, लेकिन उसमें बाज़ कमज़ोरियां भी हैं। चनांचा माहरीन कहते हैं कि ये मर्ग की आवाज़ से बहुत घबरा जाता है, बिल्ली की आवाज़ से बहुत डरता है और ये मज़ेदार बात भी सुन लें कि आग को देखकर हैरान परेशान हो जाता है। उसके साथ ये बात भी है कि उसकी गिरफ्त बहुत मजबूत और शदीद होती है, जिससे बच निकलना काफ़ी मुश्किल होता है। ये बात तो सबके मुशाहिदे में है और सभी जानते हैं। शेर को किसी भी दरिंदे जानवर से मोहब्बत नहीं होती, क्योंकि ये तमाम जानवरों में से किसी को भी अपने साथ मोहब्बत के काबिल नहीं समझता और ये जानता है कि किसी जानवर में ये सकत नहीं कि वो उसके हमले का जवाब दे सके।
बाज़ माहिरीन कहते हैं कि हैज़ वाली औरत से भी शेर खौफ खाता है और उसके करीब नहीं जाता। शेर पर हमेशा बुखार गालिब रहता है, जिसकी वजह से उसका जिस्म हमेशा गर्म रहता है। और शेर के बूढ़ा होने की निशानी ये होती है कि उसके दांत गिरना शुरू हो जाते हैं। जब दांत कमज़ोर या गिरना शुरू हो जाते हैं तो ये कमज़ोर हो जाता है, ज़्यादा शिकार के काबिल नहीं रहता, फिर छोटी और कमज़ोर चीज़ों का शिकार शुरू कर देता है। उस हालत में इंसान को शिकार करना पसंदीदा मुशगला बन जाता है, क्योंकि इंसान ज़्यादा मुज़ाहमत नहीं कर सकता। उस हालत में अगर इंसानी आबादी करीब हो तो ख़तरनाक हो सकता है। फिर या तो उसको मार दिया जाता है या पकड़कर चिड़ियाघर वगैरह में छोड़ दिया जाता है।